दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 15 जुलाई 2023 को श्रावण मास की शिवरात्रि है। शिवरात्रि के इस पावन पर्व पर जब हम महादेव का अभिषेक करेंगे और शिवरात्रि का पूजन करेंगे तो हमें हमारे सभी कामना महादेव अवश्य ही पूर्ण करेंगे। पूजनीय गुरुजी के द्वारा पूजन में कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होगी, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जिससे कि आपकी पूजा में कोई भी विघ्न ना हो और कोई भी ऐसी चीज ना हो जो कि आपसे छूट जाए। तो ध्यानपूर्वक आप इस वीडियो को देखिएगा, सुनिएगा और समझिएगा। सभी सामग्रियों की व्यवस्था आप पहले से ही कर ले, ताकि जब पूजनीय गुरुजी ऑनलाइन आपको पूजा कर करके बताएं तो आप भी उनके साथ भगवान शिव का अभिषेक और पूजन कर सके। चलिए जानते हैं कौन सी सामग्री हमें चाहिए है। सबसे पहले तो आपको 21 गेहूं के दाने चाहिए हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखें, ब्राह्मण सफेद मिट्टी का शिवलिंग बनाएंगे, क्षत्रिय लाल मिट्टी का शिवलिंग बनाएंगे, वैश्य पीली मिट्टी का शिवलिंग बनाएंगे और शूद्र काली मिट्टी का शिवलिंग बनाएंगे। 21 दाने आपको गेहूं के ले लेने हैं। इसी के साथ में कमल गट्टा, जो कि महादेव को अति प्रिय होता है, उसके भी आपको 21 दाने ले लेने हैं। उसके बाद में चावल के दाने, जिसे हम अक्षत के रूप में जानते हैं, हर पूजा पाठ में चावल का दाना बहुत ही मान्य माना जाता है। तो कमल गट्टे आपको 5 ले लेने हैं और इसी के साथ में जो अक्षत है यानी कि सेगा वाला चावल है, उसके 108 दाने आपको ले लेने हैं। ध्यान रखें, जब आप दाने लेंगे तो वह खंडित नहीं होने चाहिए, सेगा चावल का दाना होना चाहिए, जिसे आप पहले से ही गिनकर 108 पूजा के लिए अलग से रख दें, जिससे कि आपकी पूजा में कोई भी सामग्री छूटे ना और आपकी पूजा संपन्न हो। उसी के साथ में भगवान शिव को आप सभी जानते हैं काली मिर्च भी अति प्रिय होती है, तो आपको काली मिर्च भी लेनी है। कितने दाने काली मिर्च के लेने हैं? इक्कीस दाने आपको काली मिर्च के लेने हैं। 21 दाने को क्या करेंगे आप, पहले ही अलग करके आपको रख देने हैं। गोल साबुत काली मिर्च के दाने लेने हैं, खंडित काली मिर्च के दाने का प्रयोग आपको नहीं करना है। यदि आप खंडित काली मिर्च के दाने लेंगे तो आपकी पूजा सफल नहीं होगी और आपकी पूजा का पूर्ण फल आपको प्राप्त नहीं होगा। तो ध्यानपूर्वक 21 दाने आपको 1 से 2 दिन पहले ही पूजा के लिए अलग कर कर रख देना है, जिससे कि महादेव की पूजा के समय आपकी पूजा में कोई भी विघ्न ना आए और आपकी पूजा पूर्ण रूप से सफल हो और महादेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। इसी के साथ में काले तिल के दाने, काले तिल के दाने आप 7 ले सकते हैं या एक चुटकी आप अपने पास रख लें, क्योंकि 2 से 3 बार प्रयोग होंगे, इसलिए आप काले तिल के दाने थोड़े से एक कटोरी में निकालकर अलग से रख दें, जिससे कि आपकी पूजा पूर्ण रूप से सफल होगी। चलिए जानते हैं इसके आगे क्या और चाहिए है आपको। लेकिन काली मिर्च और काले तिल के दाने दोनों ही आपको अलग-अलग कटोरी में रखने हैं और काली मिर्च के दाने जो है आपको 21 लेने हैं और काले तिल के दाने आप चुटकी भर भी ले सकते हैं, जिससे कि महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन के समस्त कार्य बनेंगे और आपकी कामना महादेव पूर्ण करेंगे। क्योंकि आप सभी जानते हैं, जब भी हमारे घर में गृह कलेश होता है या कुछ परेशानी होती है तो काले तिल के दाने हम शिवलिंग पर अर्पित करते हैं। इसी के साथ में धतूरा आपको लेना है। धतूरा आपको एक लेना है। यदि आपको ज्यादा मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आपको एक धतूरा तो अवश्य ही लेना होगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं सावन का माह चल रहा है और सावन की बड़ी शिवरात्रि है, तो पूजन में धतूरा आपको अवश्य ही चाहिए होगा। तो धतूरे आप एक ले लें, एक तो आपको चाहिए ही है। यदि एक से अधिक आपको मिल पाते हैं तो आप एक से अधिक भी ले सकते हैं। इसी के साथ में आपको क्या चाहिए, इसी के साथ में आपको बेलपत्र भी चाहिए हैं। आप सभी जानते हैं बेलपत्र महादेव को अति प्रिय होता है। बेलपत्र यदि हम प्रतिदिन शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो हमारी कामना पूर्ण होती है। बेलपत्र आपको कितने चाहिए होंगे? बेलपत्र आपको सात चाहिए होंगे। जी हाँ, सात बेलपत्र आपको चाहिए होंगे, जिससे कि आपकी पूजा में कोई भी आपत्ति नहीं आएगी, विघ्न नहीं आएगा। इसलिए आप बेलपत्र अच्छे अच्छे चुनकर कोमल कोमल बेलपत्र ही आपको ले लेने हैं। बेलपत्र आपको अलग रख लेने हैं, सात बेलपत्र खंडित नहीं होने चाहिए। इसी के साथ में सात आपको शमी पत्र लेने हैं। जिस प्रकार से महादेव को बेलपत्र अर्पित होते हैं, उसी प्रकार से महादेव को शमी पत्र भी अर्पित होते हैं। तो शमी पत्र भी आपको कितने सात ले लेने हैं। ध्यान रखिए, जो शमी पत्र की पत्तियां हैं वह खंडित नहीं होनी चाहिए। तो शमी पत्र भी आपको कितने लेने हैं, सात शमी पत्र ले लेने हैं। इसी के साथ में आपको क्या करना है, मोली ले लेना है। लाल जो मोली आती है वह लाल मोली का आप गट्टा ले लें, सूत ले लें, वह रख लें। इसी के साथ में रोली भी आपको चाहिए है। रोली और मोली दोनों आपको चाहिए होगी। इसी के साथ में सात गुलाब के आपको फूल चाहिए होंगे और पंखुड़ियां भी आप उसकी तोड़कर रख लें, जिससे कि महादेव के पूजन में कोई भी विघ्न ना हो और आपकी पूजा संपन्न हो। इसी के साथ में महादेव का अभिषेक के लिए आपको पंचामृत चाहिए होगा, जिसमें दूध, दही, शक्कर, शहद और घी, दूध, दही, शक्कर, शहद और घी, इससे मिश्रित आपको पंचामृत बना लेना है, या आप पंचामृत अलग-अलग भी रख सकते हैं। इसी के साथ में आपको क्या चाहिए होगा, कपूर चाहिए होगा। कपूर महादेव की आरती में आपको लगेगा, कपूर ले लें। इसी के साथ में आपको क्या करना है, पीला चंदन ले ले आप, चावल ले लें, लौंग ले लें, आपको लौंग भी लगेगी, लौंग महादेव को अर्पित करना होगा। इत्र, जो पूजा की सामग्री में इत्र आता है, आपको किसी भी पूजा की सामग्री जहाँ मिलती है वहां पर भगवान को अर्पित करने के लिए जो इत्र आता है वह आपको इत्र भी चाहिए होगा। साथ में गंगा जल भी महादेव के लिए आपको रखना होगा। इत्र और गंगा जल आप वहीं से ले ले जहां पर आपको सामग्री मिलती है। गंगा जल हर किसी के घर में अक्सर मौजूद होता है, नहीं है तो आपको जहां पर पूजा की सामग्री मिलती है वहां पर मिल जाएगा। इसी के साथ में आपको जो गोल वाली सुपारी आती है, पूजा की सुपारी नहीं, जो गोल वाली सुपारी आती है वह जो सुपारी आपको ले लेनी है, जिससे कि आप गणेश और गौरी आपको बनाने होंगे संकल्प लेने के लिए। संकल्प जब आप छोड़ेंगे पूजा का तो उसमें आपको प्रयोग होंगे। इसी के साथ में आपको दो दीपक ले लेने हैं। दीपक आप चाहे तो मिट्टी के भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप मिट्टी का दीपक ले लीजिए। यदि आपके पास दीपक है तो वह दीपक भी आप ले सकते हैं। पूजन की आरती में आपको चाहिए होंगे दीपक और जनेऊ आपको चाहिए होगा, जनेऊ भी आपको ले लेना है। और महादेव का ऑनलाइन जब पूजन कराएंगे गुरुजी तब आपको पूजन कर लेना है। धन्यवाद दर्शकों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर महादेव।